हेलो एवरीवन, वेलकम है आप सभी का UNIQUE CLASSES PRAYAGRAJ में। तो आज हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट कुछ क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि chemistry से है और आपको क्लास टेंथ से लेके आपको आगे नीट लेवल पे जेईई मेंस कोई भी आप कंपटीशन का एग्ज़ाम देते हैं जहाँ पे आपको chemistry का क्वेश्चन पूछा जाता है, वहाँ पे आपको ये बहुत ही काम आने वाला है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले आपकी पढ़ाई को बूस्ट करने के लिए, इन्हांस करने के लिए एक प्यारा सा कोट्स आपको बताते हैं कि इसमें क्या है, पंखों को खोल जमाना सिर्फ उड़ान देखता है। मतलब आपको क्या करना है, अपने पंखों को खोलना है, मतलब कि जो आपका माइंड है, एजुकेशन लेने की क्षमता है, उसको बढ़ा देना है, क्योंकि ये ज़माना सिर्फ उड़ान देखता है। मतलब ये जो दुनिया है आपको सिर्फ सक्सेसफुल ही देखना चाहता है। अगर आप सक्सेस नहीं हैं तो आपको कोई देखना नहीं पसंद करता। तो अपने को क्या करना है, अपने पंख को खोल लेना है। मतलब आपको दिन रात कड़ी मेहनत से पढ़ाई करके अपने लक्ष्य को हासिल करना है और एक सक्सेसफुल पर्सन बनना है। तो चलिए अब हम अपने क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे है बेरियम क्लोराइड। क्या है? बेरियम क्लोराइड है। ये बी ए सी एल टू है, बेरियम क्लोराइड है और इसका रिएक्शन किससे होता है? Aluminium sulphate. B A C L two barium chloride का फार्मूला है A L two S O four का होल थ्राइस एल्यूमिनियम सल्फेट का फार्मूला है। यहाँ पे एक्वस लिखा है, एक्वस का मतलब ये लिक्विड मीडियम है, वाटरी मीडियम में है। और उसके बाद ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है? बेरियम सल्फेट में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि किसमें सॉलिड के फॉर्म में होता है, प्लस एल्यूमिनियम क्लोराइड के फॉर्म में होता है, जो कि एक्वस के फॉर्म में है, मतलब लिक्विड के फॉर्म में है। फिर हम इसको आसानी से अलग कर लेते हैं, क्योंकि ये सॉलिड है, ये लिक्विड है, तो दोनों को हम ईजिली सेपरेट कर लेते हैं, अलग कर लेते हैं। बहुत सारे बच्चे परेशान रहते हैं कि हम कैसे जानें कि किससे कौन रिएक्शन करेगा। तो उसके लिए सबसे पहले हमको आयनाइज करने आना चाहिए, आयंस को तोड़ने आना चाहिए। तो ये बेरियम है और क्लोराइड है, तो ये किसमें कन्वर्ट होता है? तो जो बेरियम क्लोराइड है, तो बेरियम बी ए किसमें, बी ए टू प्लस में, बी ए टू प्लस में कन्वर्ट होता है। और फिर प्लस क्लोराइड आपका किसमें कन्वर्ट होता है? सी एल माइनस के फॉर्म में कन्वर्ट होता है। इधर पे आपका क्या है, ए एल टू एल्यूमिनियम जो है वो थर्ड ग्रुप का मेंबर है, तो एल्यूमिनियम थ्री प्लस के फॉर्म में टूटेगा। और सल्फेट जो होता है S O four two minus के फॉर्म में ब्रेक होता है। किसमें? S O four two minus के फॉर्म में टूटता है। तो हमेशा प्लस किसके पास जाता है? निगेटिव के पास जाता है। जो प्लस होता है वो माइनस के पास जाता है। तो इसका प्लस किसके पास आएगा? इसके माइनस के पास आएगा, तो बेरियम सल्फेट बना लेगा। और इसका माइनस किसके पास आएगा? इसके प्लस के पास आएगा, तो क्या बना लेगा? एल्यूमिनियम क्लोराइड। और वही देखिए यहाँ पे प्रोडक्ट भी बना हुआ है, वही प्रोडक्ट यहाँ पे क्या हुआ है, ध्यान से देखेंगे तो वही प्रोडक्ट यहाँ पे बना हुआ है। हम इसको पहले इरेज कर दें, बहुत ज़्यादा।
तो यहाँ से आप देख सकते हैं, एक मिनट, तो यहाँ पे आप देखिए तो ये बेरियम सल्फेट बन गया और यहाँ पे क्या बन गया, एल्यूमिनियम क्लोराइड बन गया। तो कैसे बना ये भी हमने आपको बता दिया कि जो प्लस आयन होता है वो माइनस आयन के पास जाता है और पॉजिटिव आयन निगेटिव आयन के पास जाके अपना प्रोडक्ट बना लेता है। तो बेरियम सल्फेट बन गया और एल्यूमिनियम क्लोराइड बन गया। और यहाँ पे जो थ्री है और टू है ये क्या किया गया इसको बैलेंस करने के लिए। देखिए यहाँ पे क्लोरीन टू है तो यहाँ पे भी क्लोरीन के टू मॉलिक्यूल्स रहने चाहिए, मतलब इस तरह से करिए कि वो रिएक्शन में बैलेंस रहे। तो यहाँ पे टोटल क्लोरीन कितने हैं, आगे का ये और ये दो, तो जब इसको हम आगे वाले से हमेशा नीचे वाली इधर की संख्या को क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे कितना हो गया, थ्री क्लोरीन का मॉलिक्यूल हो गया। अब इधर भी थ्री करना है तो हमको आगे टू लगा देंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, थ्री। और यहाँ पे क्या है, देखिए ऑटोमेटिक टू एल्यूमिनियम है, यहाँ पे दो लगा देंगे तो एल्यूमिनियम का बन जाएगा, मतलब वो ऑटोमेटिक अपने आप ही बैलेंस हो जाता है, बस हमको थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, थ्री बेरियम है तो इधर भी हम थ्री अपने मन से, मतलब इधर थ्री बेरियम तो इधर भी हम थ्री बेरियम लगा देंगे। कैसे लगा देंगे हमको कैसे पता चलेगा, यहाँ देखिए सल्फेट के फॉर्मूला में थ्री होता है, ठीक है, कितना होता है, थ्री होता है। तो हमको सल्फेट को बैलेंस करना है तो यहाँ थ्री लगा देंगे तो ऑटोमेटिक हम यहाँ पे थ्री लगा देंगे, हमारा क्लोरीन भी बैलेंस हो जाएगा, बेरियम भी बैलेंस हो जाएगा। हम एक दो को भी बैलेंस कर लेंगे तो टोटल भी बैलेंस हो जाता है। तो हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ढेर सारे जो बच्चे हैं उनको शेयर कर दीजिएगा। इसी तरह के हम आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियोस लाते रहेंगे। Thanks for watching.